Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप एम एस excel में किसी envelope को कैसे प्रिंट कर सकते हैं, उसके एड्रेस को। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मार्केट में एक ही साइज़ envelope का है, बहुत सारे साइज़ रहते हैं, लेकिन जो स्टैंडर्ड साइज़ रहता है वो दस बाई चार का होता है, ठीक है, यानी कि दस बाई इंटू दस इंच बाई चार इंच, ठीक है। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी यहाँ पे। तो सबसे पहले excel को खोल लेते हैं, इसमें कैसे लिखते हैं। excel खोलने के बाद नॉर्मल ब्लैंक डॉक्यूमेंट ले लें आप, यानी कि ब्लैंक सीट ले लें। और यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, पेज लेआउट में आना है और यहाँ पे साइज़ साइज़ यहाँ पे आपको envelope लेना है, ठीक है। 4.12 इंटू नाइन पॉइंट फाइव इंच है, ठीक है। तो स्टैंडर्ड साइज़ यही रहता है, इसी को लें। और जो अभी मैंने दिखाया वीडियो में envelope का साइज़ यही है। तो आप देख सकते हैं ये चार इंच है और ये हमारा है दस इंच, यानी कि साढ़े नौ इंच, ठीक है। इसके अंदर ही हमें लिखना है। अभी इसमें क्या हो रहा है कि ये चार इंच और ये नौ इंच नहीं है, क्या है कि अभी इसमें जो है बहुत सारा मार्जिन भी इसमें है। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हल्का हल्का लाइन होगा, डॉटेड लाइन। तो इसे करने के लिए क्या करना होगा आपको, फिर से यहाँ पे आना है साइज़ में, और साइज़ में साइज़ को तो आपने envelope ले लिया, यहाँ पे मार्जिन्स पे आना है। मार्जिन पे आने के कस्टम मार्जिन करना है और इसे सबको ज़ीरो ज़ीरो कर देना है, ठीक है। टॉप से भी ज़ीरो, लेफ्ट से भी ज़ीरो, राइट से भी ज़ीरो, बॉटम से भी ज़ीरो, ठीक है, और फुटर से भी ज़ीरो और हेडर भी ज़ीरो। सब चीज़ को ज़ीरो करने के बाद आप इसे कर दें ओके। आप जैसे ही ओके करेंगे आप देख सकते हैं ये अब पूरा बिल्कुल हमारा चार इंच का आ गया है, देख सकते हैं। अब इसमें क्या करना है आपको, ये डॉटेड लाइन है, डॉटेड लाइन को पूरा आप सेलेक्ट करें ऐसे, ठीक है, जहाँ तक है डॉटेड लाइन वहीं तक। और आपको यहाँ पे करना है ये, यहाँ पे नीचे में दिख रहा होगा पेज ब्रेक प्रीव्यू, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप इधर उधर कहीं भी आप क्लिक ना करें अभी, ठीक है। उससे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सेट प्रिंट एरिया सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। प्रिंट एरिया सेलेक्ट करेंगे तो आपका देखिए यहाँ पे envelope साइज़ का पेज बन के आ गया हमारा, ठीक है। अब यहाँ से क्या करना है आपको, सिंपल जो envelope में जो भी लिखना है आपको, ये समझ लिया आपका envelope का साइज़ हो गया ये। अब इसमें जैसे लिखना है आपको आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो एड्रेस लिखने के लिए इंसर्ट लेते हैं और यहाँ से वर्ड आर्ट से एक हम ले लेते हैं टेक्स्ट। अब यहाँ पे हम लिख लेते हैं कोई भी टू में जो एड्रेस लिखते हैं वो लिख लीजिए।
ठीक है, यहाँ पे आ गया, ये मैंने लिख लिया। अब इसे क्या करना है, हमें थोड़ा सा बढ़िया से एडजस्ट करना है। यहाँ पे एक तरफ से इसे अलाइन करना है। यहाँ पे लिखने के बाद आप किसी का नंबर भी लिख सकते हैं। ठीक है, अल्टरनेट नंबर देना चाहते हैं वो भी दे दें। ठीक है, ये देने के बाद आपको इसका साइज़ कम करना है। ठीक है, जितना आप एडजस्ट करेंगे, ट्वेंटी साइज़ बहुत होता है। ठीक है, ट्वेंटी साइज़ ही दें, ये ज़्यादा सही रहेगा। इसे रोटेट करना है इसे। ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हैं इसे रोटेट कर लीजिए, क्योंकि envelope हमारा ऐसे सीधा में है। इसे रोटेट करके और यहाँ पे इसे रख देना है। मार्जिन आपको, क्योंकि मार्जिन इसमें कुछ भी नहीं छोड़ा हुआ है, तो आप अपने हिसाब से मार्जिन को एडजस्ट कर लें, जैसे इतना ऊपर से इतना नीचे से, यहाँ से आपको सेट कर देना है। ठीक है, अब इसी का एक और कॉपी बनाएंगे। कॉपी बनाने के लिए कंट्रोल को होल्ड करेंगे और माउस से क्लिक करके इधर खींच लेंगे, तो एक और कॉपी इसका हमारा बन गया। इसमें भी अब क्या करना है, इसे पहले आप सीधा कर लीजिए। अब इसमें फ्रॉम का एड्रेस लिख दें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा आ गया एड्रेस, हमने फ्रॉम का लिख दिया। अब इसे भी रोटेट करने के बाद यहाँ पे आप इसे चिपका दें। ठीक है, या अगर आपको लग रहा है कि ज़्यादा बड़ा साइज़ में है तो इसे थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन ये सही है, विजिबल रहेगा इतना। अगर हाँ ज़्यादा कंटेंट है आपका तो आप इसे छोटा भी कर सकते हैं। ठीक है, ये हमारा रेडी टू प्रिंट है। आप इसे आसानी से यहाँ से प्रिंट करेंगे, ये बिल्कुल आसानी से प्रिंट हो जाएगा। आप देख सकते हैं प्रिंट प्रीव्यू भी काफ़ी बढ़िया दिख रहा है। अब मैं दिखाता हूँ आपको प्रिंटर में कैसे रखना है। ठीक है, मैं प्रिंटर को ऑन कर लेता हूँ। प्रिंटर अभी मेरा ऑफलाइन है। तो आप देख सकते हैं यहाँ से बस आपको प्रिंट लेना है। प्रिंट करने के बाद आप देख सकते हैं प्रिंटर मेरा रेडी है। यहाँ पे एक्टिव सीट ही रखना है और यहाँ पे कुछ भी सेटिंग आपको चेंज नहीं करना। ठीक है।
तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से हमने इसे प्रिंट कर लिया और ये काफ़ी आसान है। तो अब अगर अगर आप इसे रखना चाहते हैं एज ए टेम्पलेट इसे बना के रखना चाहते हैं तो आप इसे सेव कर लें। सेव करने के बाद आप इसका नाम रख दें कुछ भी, envelope printing, envelope printing desktop पे मैंने रख दिया इसे, ठीक है। अब जब दोबारा जब भी आप इसे खोलेंगे आपका ऐसा ही फाइल खुलेगा, आपको दोबारा से पेज सेटिंग वगैरह कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। ये चेंज करके आप इसे आसानी से प्रिंट कर सकते हैं जितना मर्जी उतना, ठीक है। तो अगर इसका आपको टेम्पलेट वाला फ़ाइल अगर आपको चाहिए तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.